हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको पाँच के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। पाँच के मल्टीपल देखिए, पाँच फंदे गिन लीजिए, फिर से पाँच, फिर से पाँच, फिर से पाँच, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और छः सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो बॉर्डर डिज़ाइन है इसकी वीडियो मैंने पहले ही चैनल पर अपलोड की हुई है। अगर आपने अभी तक इसकी वीडियो नहीं देखी है तो बॉर्डर डिज़ाइन की वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट्स बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप लिंक ओपन करके इस बॉर्डर डिज़ाइन को बनाना सीख सकती हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं उन्नीस फंदे, पाँच के मल्टीपल करके और इसमें चार फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई है। डिज़ाइन की ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो ये देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही दोनों साइड से उल्टा बुन कर लेती हूँ। तो देखिए, पहला फंदा मैंने उल्टा बनाया है, धागा पीछे करेंगे और अब इस पूरी सिलाई को हम सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। तो देखिए, धागे को पीछे कीजिए और सीधा बुनते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड से ये सिलाई हमारी उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और ये देखिए इस तरह से इसकी दूसरी सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो मैं इसे उल्टा उल्टा बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई इसकी सीधी साइड से सीधी बनेगी। तो पहला फंदा स्टिच है, इसे उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। अब इस तीसरी सिलाई को इस तरह से सीधा सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। तो धागा पीछे रखना है और पूरी सिलाई को सीधा सीधा मैं बना लेती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीन सिलाइयाँ इसकी कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। चौथी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और इस सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो उल्टा बुनते हुए मैं इस सिलाई को बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसकी चार सिलाइयाँ सीधी उल्टी बना लेनी है। अब दो सिलाइयों पर इसका ये जो डिजाइन है ये बनेगा। तो अब डिजाइन की ये पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। तो पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनानी है। पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागा पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा बना देंगे। अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये जो इसका पांचवा फंदा है, इसका यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल पहला होल जो है, इस होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, धागा पीछे रहे और इस तरह से हम इस होल में से एक फंदा ऐसे बुन लेंगे। ये देखिए इसको हमने इस होल में से बुनना है जो इसका बिल्कुल ये वाला होल है। फंदे आपने गिन लेने हैं, दो, चार और ये पाँच। जो पांचवा फंदा है इसके यहाँ से स्टार्टिंग वाला जो होल है नीचे से, इसमें सिलाई डालनी है और इसके अंदर से इस तरह से एक फंदा बना लेना है। इस फंदे का साइज इतना रखना है कि इस सिलाई के यहाँ तक ये लेवल में आ जाए। तो इस तरह से इसको लूज कीजिएगा जब तक आपकी इस सिलाई के लेवल तक यहाँ ये ना आए। और अब इसके आगे ये एक फंदा हम सीधा बुन देंगे। इस डिज़ाइन में फ्रेंड्स ऊन थोड़ी सी ज़्यादा लगती है। अपने प्रोजेक्ट पर अप्लाई करने के लिए ऊन पहले से ही आप थोड़ी सी ज़्यादा लेकर रखिएगा। तो देखिए एक फंदा बन गया, एक एक्स्ट्रा बन गया। अब इसका ये जो सेकंड होल है, देखिए पहले इसमें से बनाया, अब ये इसका सेकंड होल है, इसमें सिलाई डालेंगे और यहाँ से एक फंदा ऐसे बुन देंगे। अब इस फंदे को भी हमने ऐसे लूज करना है और यहाँ तक ये इसका नाप हो जाए इतना इसको लंबा कर लेना है। अब इसको ऐसे करने के बाद एक फंदा ये सीधा बुन देंगे। दो हो गए हैं। अब देखिए इसका ये जो तीसरा होल है इसमें सिलाई डालेंगे और यहाँ से एक फंदा हम ऐसे लंबा सा फिर से बुन देंगे। तो ये देखिए इसको भी हमने ऐसे ऊपर की तरफ खींच लेना है। ये भी हमारा यहाँ तक आराम से आए इतना लंबा होना चाहिए। और अब इस फंदे को ऐसे सीधा बनाएंगे। तो तीन हो गए। अब देखिए ये वाला जो होल है एक एक आपके ऊपर होते चले जाएंगे, एक दो तीन और अब ये चार। इसमें सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे, क्योंकि जितना ऊपर जाएगा ये वाला आपका फंदा छोटा होता चला जाएगा। स्टार्टिंग वाला सबसे बड़ा होगा, फिर उससे छोटा, उससे छोटा और उससे छोटा। अब ये एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब ये देखिए ये इसका पांचवा होल है, इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुन देंगे।
और ये वाला जो फंदा है, इसे भी हम सीधा ही बना देंगे। अब ये देखिएगा, ये जो हमने पांच फंदे का डिजाइन बनाया है, सेम आगे हम रिपीट करते जाएंगे। फिर से हम पांच फंदे गिनेंगे। देखिए दो, चार और ये पाँच। ये जो इसका पांचवा फंदा है, इसका देखिए यहाँ से पहला जो होल आपको दिखेगा बिल्कुल नीचे, इस होल में ऐसे सिलाई डालिए और एक फंदा इसमें से आप ऐसे एक्स्ट्रा बना दीजिए। ये फंदा आपका इतना लूज होना चाहिए कि ये देखिए ऐसे लूज करके यहाँ तक इसका लेवल बिल्कुल आराम से आ जाए। अब एक फंदा हम ये सीधा बनाएंगे, देखिए ऐसे एक हो गया। अब ये जो इसका सेकंड होल है, इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम ये ऐसे सीधा बुन देंगे। अब इस फंदे को भी सीधा बनाएंगे। अब ये वाला जो होल है देखिए तीसरा, इसमें सिलाई डालेंगे और यहाँ से इसको एक फंदा एक्स्ट्रा बुन के ऊपर ले आएंगे। अब ये एक फंदा सीधा। अब देखिए ये इसका चौथा होल है, इसमें सिलाई डालेंगे और यहाँ से एक फंदा हम एक्स्ट्रा बुन के ऊपर ले जाएंगे। फिर एक फंदा सीधा, चार फंदे बन गए हैं। अब ये वाला पांचवा इसका लास्ट होल है, एक फंदा हम इसमें से बनाएंगे और सिलाई के लेवल में इसको कर देंगे। अब ये एक फंदा सीधा। तो ये देखिए दो बार डिजाइन बन गया है। अब तीसरी बार फिर से ऐसे ही बनाना है। दो, चार और ये पाँच। ये जो पांचवा इसका फंदा है, इसका देखिए यहाँ से ये जो पहला होल है इसमें सिलाई डालेंगे और यहाँ से एक फंदा इस तरह से एक्स्ट्रा बुन लेंगे। अब ये फंदा आपका काफ़ी लूज होना चाहिए ताकि ऊपर वाली सिलाई के लेवल तक ये फंदे आराम से ऐसे हो जाएं। फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब इसका जो दूसरा होल है इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम बना देंगे। दो हो गए और इसके आगे ये एक फंदा सीधा। अब इसका तीसरा होल है, इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम ऐसे बना देंगे। तीन हो गए, ये वाला फंदा सीधा बुन देंगे। अब इसका चौथा होल है, इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम ये सीधा बनाएंगे। फिर ये एक फंदा सीधा। अब ये इसका पांचवा होल है और इसमें सिलाई डाल के इसको सीधा बुनेंगे और इसे भी हम सीधा बुन देंगे। तो सिलाई हमने पूरी सीधी सीधी बनानी है, लेकिन ये हमने इस तरह से एक्स्ट्रा फंदे एक एक होल में से बना लेने हैं। जब आप इस तरह से बनाते हुए जाएंगे तो लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे। अगर आपको फंदा स्लिप करना हो तो दोनों सीधे बना दीजिए, नहीं तो स्टिच को आप दोनों साइड से उल्टा बुन लीजिए। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं।
अब आ जाइए इसकी छठी सिलाई और उल्टी साइड पर। छठी सिलाई इसकी उल्टी साइड से पूरी उल्टी बनेगी, लेकिन आप ध्यान से देखिए, ये वाले दो फंदे हम पहले इस तरह से उल्टे बनाएँगे। अब आगे देखिए, ये एक फंदा और ये एक एक्स्ट्रा बनाया हुआ, इन दो का यहाँ एक फंदा उल्टा बनाएँगे। फिर से देखिए, एक ये वाला और एक ये लंबे वाला, इन दो फंदे को एक साथ लेकर दो का एक बना देंगे। फिर से देखिए, यहाँ पूरी सिलाई में अब ऐसे ही करते जाना है, दो फंदे का एक करते जाएँगे। तो एक हमारा ओरिजिनल फंदा है, एक हमने जो नीचे से एक्स्ट्रा बनाया है, ये दो दो फंदे का यहाँ एक एक फंदा बनता चला जाएगा। तो वापस से सिलाई पर हमारे उतने ही फंदे हो जाएँगे जितने हमने डाले थे। तो ये देखिए, इस तरह से दो का एक और ये दो का एक, फिर से दो का एक, पूरी सिलाई में ऐसे ही जाएगा। सिर्फ स्टार्टिंग के कोने पर दो फंदे नॉर्मल उल्टे बनेंगे और लास्ट के दो फंदे, बीच में जितने भी फंदे होंगे ऐसे ही दो का एक और ये देखिए दो का एक। अब ये जो लास्ट में दो फंदे बच गए इनको हम ऐसे ही उल्टा बुन देंगे। छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छह सिलाइयों में ये बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बन के आता है। यही छः छः सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करनी है। तो चलिए इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग आपको बता देती हूँ ताकि आपको इसे आगे रिपीट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये देखिए, सेम वैसे ही करना है। पहला फंदा स्टिच है, धागा पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर देंगे। तो मैं इसमें पहले ये चार सिलाइयाँ सीधी उल्टी बना लेती हूँ, सीधी साइड से सीधी, फिर दूसरी सिलाई उल्टी साइड से उल्टी, फिर तीसरी सिलाई सीधी साइड से सीधी और चौथी सिलाई उल्टी साइड से उल्टी। तो ये चार सिलाइयाँ सीधी उल्टी बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने यहाँ स्टार्टिंग में चार सिलाइयाँ सीधी उल्टी बनाई थी, सेम इसके ऊपर मैंने चार सिलाइयाँ सीधी उल्टी बना ली हैं। इसमें जो छह सिलाइयाँ मैंने पहले बनाकर दिखाई, यही सेम छः छः सिलाइयाँ बार बार रिपीट करनी होती हैं। तो मैंने चार सिलाइयाँ सीधी उल्टी बना ली हैं। अब जैसे मैंने ये वाली पांचवी सिलाई बनाई थी, मैं आपको ये भी थोड़ी सी बनाकर दिखा देती हूँ ताकि इसको रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा। अब यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो पांचवा फंदा है देखिए, ये इसका यहाँ पर आपको ऐसे लास्ट वाला होल दिखेगा, इसमें सिलाई डाल के इस तरह से एक फंदा एक्स्ट्रा बनाइए। इसमें से ऐसे बनाना है। हो सकता है कि एक बार इसको थोड़ा सा ये ना भी बने, लेकिन वैसे आराम से बन जाता है। तो ये देखिए, इस फंदे को अब हम लंबा करेंगे ताकि ऊपर वाली जो सिलाई में फंदे हैं उसके लेवल में ये आराम से आ जाए। अब ये एक फंदा हम ऐसे सीधा बनाएँगे।
एक हो गया। अब इसका जो सेकंड होल है उसमें हम इसका दूसरा फंदा बनाएंगे। तो ये देखिए इसके जितने भी होल होंगे आपको आसानी से दिख जाएंगे। इसका जो पहला होल होगा, जो इसकी देखिएगा इस तरह से ये पांचवी सिलाई पर जब हमने ये लास्ट का फंदा बुना था ये होगा। तो यहाँ से हमने बुन लिया है, ये देखिए अब ये सेकंड होल है। आप ऐसे भी गिन सकती हैं ऊपर से एक, दो, तीन, चार और पांचवें में ऐसे डाल सकती हैं। तो अब इसका ये सेकंड होल है, इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा इसमें से हम ऐसे बुन देंगे। इसको भी हम ऐसे लंबा कर देंगे, फिर एक फंदा ये हम सीधा बना देंगे ऐसे। अब इसके तीसरा छेद देखिए ये वाला, ये आपको ऐसे दिखेगा, इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम यहाँ से ऐसे बुन देंगे और इसको बुनकर भी हम ऊपर की तरफ ले जाएंगे और फंदे को लंबा कर देंगे। अब इसको हम इसमें से एक फंदा ये वाला बुन देंगे, तो इन हो गए। अब इसके चौथा होल है जो उसमें सिलाई डालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से इस छेद के अंदर सिलाई डालेंगे और एक फंदा इसमें से बुन देंगे। फिर ये वाला फंदा भी हम सीधा बनाएंगे। अब देखिए ये पांचवा है, इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम ऐसे बुन देंगे, फिर इस फंदे को सीधा बनाएंगे। तो इस तरह से देखिए ये डिजाइन हमारा रिपीट हो गया है। एक पत्ती और बनाकर दिखा देती हूँ। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जो इसकी पांचवी पत्ती है देखिए आप ऊपर से गिन सकती हैं, एक, दो, तीन, चार और ये इसका यहाँ पर पांचवा होल है। इसमें ऐसे सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा इसमें से हम ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे। इसको इस तरह से लंबा करके ऊपर की तरफ खींच देंगे और ये वाला फंदा अब सीधा बनाएंगे। एक एक फंदा हमने लंबा बनाते जाना है, फिर आगे का फंदा सीधा बुन लेना है। अब इसका जो नेक्स्ट होल है इसमें सिलाई डालेंगे और फंदा ऐसे बना लेंगे। इसे ऊपर की तरफ लंबा कर देंगे और नेक्स्ट फंदे को सीधा बुन देंगे। दो हो गए। अब इसके तीसरे वाले होल में सिलाई डाल के एक फंदा और बनाएंगे, तो तीन हो गए। अब इस फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर इसमें डालेंगे, ये हमारा चौथा फंदा बन गया। अब इसे बुन देंगे। अब देखिए लास्ट का ये होल है पांचवा, इसमें सिलाई डालकर फंदा बनाएंगे। तो पांच फंदे हमारे एक्स्ट्रा लंबे वाले बन गए हैं और पांच ही एक एक करके बीच में आ गए हैं। अब जैसे मैंने ये दो पार्ट बनाए ऐसे ही तीसरे को बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट बार की पांचवी सिलाई कंप्लीट हो गई है। छठी सिलाई में भी थोड़ा सा बता देती हूँ। तो ये देखिए ये जो पहले वाले दो फंदे हैं ये तो ऐसे ही एक एक करके उल्टे बनेंगे। अब आगे दो का एक, दो का एक करते जाना है। एक हमारा ओरिजिनल फंदा है, एक जो हमने नीचे से एक्स्ट्रा लिया है वो वाला।
तो इस तरह से दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। पूरी सिलाई इसकी उल्टी बनेगी और अब दो का एक, दो का एक करते हुए जाएँगे तो जितने फंदे हमने नीचे से एक्स्ट्रा लिए हैं वो सारे इस सिलाई में कम हो जाएँगे। तो ये देखिए पूरी सिलाई दो का एक, दो का एक बनाई है। लास्ट में जो दो फंदे होते हैं ये एक एक करके ही बना लेना है। तो मैंने दो बार ये डिज़ाइन आपको रिपीट करके दिखाया है। यही इसकी जो छः सिलाइयाँ हैं, फिर से छः, फिर से छः सिलाइयों का ऐसे ही डिज़ाइन रिपीट करते जाइए। फ्रेंड्स ये देखिए, एक तो इस डिज़ाइन में ऊन थोड़ी सी ज़्यादा लगती है, तो अपने किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई करने के लिए ऊन आप पहले से ही ज़्यादा लेके रखिए ताकि आपकी ऊन कम ना पड़े। दूसरा फ्रेंड्स, ये जो प्रोजेक्ट पर जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो थोड़ा सा इसकी जो शेप आएगी वो तिरछी आएगी, लेकिन प्रोजेक्ट जब इसका सिल जाएगा तो सिलने के बाद आपकी sweater, cardigan, कैप वगैरह उसकी जो शेप आएगी वो बिल्कुल नेचुरल आ जाएगी, जैसी बाकी के डिजाइन में होती है। तो आप देख सकते हैं जब ये डिजाइन बनता है तो इस तरह से थोड़ा सा तिरछा होता है, तो लेकिन जब सिलाई हो जाएगी तो एकदम से अच्छा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.